हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं YouLikeElectronics। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको Home Theater Board में बेस प्रॉब्लम को रिपेयर करके दिखाएंगे। तो यहाँ पे मेरे पास एक 2.1 Home Theater का ये पुराना बोर्ड है जिसमें बेस प्रॉब्लम है। हालांकि यहाँ पे जो 20-30 आईसी लगे हुए हैं तो बेस वाले को रिप्लेस करने के बावजूद भी इसका जो प्रॉब्लम है वैसा का वैसा ही है। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको थोड़ा इसका प्रॉब्लम पहले चेक करके दिखाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम किस प्रकार का है। तो मैं यहाँ पे इस मॉड्यूल में सप्लाई दे देता हूँ और इस Home Theater Board में भी मैं सप्लाई दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे यूएसबी लिख रहा है और यहाँ पे हमारा सॉन्ग प्ले हो चुका है और इस प्रकार का जो है इसमें हमिंग आ रहा है, देख सकते हैं इस प्रकार का, ठीक है। तो यहाँ पे आईसी में भी कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, क्योंकि आईसी को भी चेंज करने के बावजूद भी इसका प्रॉब्लम ऐसा ही होता है। तो मैं यहाँ पे आपको आईसी को चेक करके दिखा देता हूँ एक बार। यहाँ पे जो इसका ऑडियो इनपुट होता है दोस्तों, मैं डायरेक्ट इसको एक नंबर पिन पे जहाँ पे ऑडियो इनपुट होता है वहाँ पे लगाता हूँ, तो ये हमारा सॉन्ग प्ले होगा। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा सॉन्ग प्ले हो रहा है। तो दोस्तों मैं इसको डायरेक्ट एक नंबर पिन पे दे रहा हूँ जहाँ पे ऑडियो इनपुट होता है, तो वहाँ पे हमारा सॉन्ग प्ले होता है। लेकिन यहाँ पे जो इनपुट देने के बाद दोस्तों इसमें बेस आना चाहिए वो बिल्कुल नहीं आ रहा है। दोस्तों आप बोलोगे कि इसमें जो है बेस के पास पोटेंशियोमीटर नहीं लगा है उसके वजह से नहीं देता है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस पोटेंशियोमीटर के जगह पे शॉर्ट कर दिया है ताकि ये डायरेक्ट हो जाए। तो चलिए यहाँ पे इसको किस प्रकार से रिपेयर करेंगे वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों मैं Stpe By Step इसको चेक करके दिखाऊंगा। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा ये ऑडियो इनपुट का जो वायर सब है उसको मैं हटा लेता हूँ ताकि यहाँ पे इसको चेक करने में आसानी हो। मैं इसको यहाँ पे साइड में रख लेता हूँ और सब वूफर को यहाँ भी हटा लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हटाने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि इस बोर्ड में हमें, अ, वोल्टेज को चेक करना होगा कि पैंतालीस अंठावन पे हमारा जो वोल्टेज है वो आता है कि नहीं आता है। तो मल्टीमीटर को हम डीसी वाले को पॉइंट कर लेंगे। तो दोस्तों मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है और उसके बाद हम पहले यहाँ पे चेक करेंगे कि हमारा सप्लाई कितना आ रहा है। तो यहाँ पे ब्लैक वाले प्रॉप्स को हम ग्राउंड पे डालेंगे, जहाँ पे ट्रांसफार्मर का जो ग्राउंड होता है वहाँ पे डालेंगे। और उसके बाद इस आईसी के तीन नंबर पिन और पाँच नंबर पिन पे हम देखेंगे कि हमारा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे माइनस पंद्रह वोल्ट और प्लस पंद्रह वोल्ट, यहाँ पे वोल्टेज दोस्तों हमारा आ रहा है। और यहाँ पे जो पैंतालीस अंठावन लगे हुए हैं दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा जो है रेजिस्टेंस हीट हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हीट हो चुका है। तो यहाँ पे हमारा पैंतालीस अंठावन में ही प्रॉब्लम लग रहा है। तो यहाँ पे हम एक बार चेक करेंगे कि पैंतालीस अंठावन के चार नंबर पिन और आठ नंबर पिन पे हमारा जो है सेम वोल्टेज आना चाहिए, जो कि बीस तीस के तीन नंबर पिन और पाँच नंबर पिन में आता है। तो हम मैं यहाँ पे इसको चेक करूँगा इसके चार नंबर पिन और आठ आठ नंबर पिन में। तो देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों पॉइंट पाँच वोल्ट शो कर रहा है, जो कि ये कोई वोल्टेज नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों नहीं आ रहा है वोल्टेज इस आईसी पे, और इस आईसी में दोस्तों एक रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पे वोल्टेज दिया रहता है। तो यहाँ पे हमारा जो है 220 ओम का रेजिस्टेंस लगा होता है, यहाँ पे है और यहाँ पे है, ठीक है। मैं आपको चेक करके पहले दिखाता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे जो है ये देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस है, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस, ये दोनों बीस तीस के तीन नंबर पिन और पाँच नंबर पिन से हमारा पैंतालीस अंठावन में जाता है, जो कि यहाँ पे ये सप्लाई को यहाँ पे पहुँचाता है। ये हमारा पाँच नंबर पिन है, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा हुआ है और एक पिन इसको यहाँ गया है, ठीक है। इस बीच में रेजिस्टेंस लगा हुआ है जो कि दो से बीस ओम का है, और एक रेजिस्टेंस यहाँ पे और यहाँ पे गया है, जो कि यहाँ पे चार नंबर पिन में गया है। दोस्तों आपको शायद यहाँ पे सही से दिख नहीं पा रहा होगा, लेकिन ये इसका जो सप्लाई है दोस्तों चार नंबर पिन और आठ नंबर पिन में दोस्तों ये हमारा माइनस प्लस जाता है। आठ नंबर पिन में हमारा प्लस होता है, चार नंबर पिन में हमारा माइनस जाता है, जो कि एक रेजिस्टेंस के थ्रू वहाँ पे जाता है। तो रेजिस्टेंस के पास हमारा दोस्तों यहाँ पे यहाँ तक तो आता है, लेकिन इसके पार जो है हमारा कोई वोल्टेज नहीं आता है। और यहाँ पे जो 220 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है वो काफ़ी हीट होता है। तो इसका मतलब दोस्तों यहाँ पे जो पैंतालीस अंठावन हमारा है वो डैमेज है। तो चलिए मैं यहाँ पे इस पैंतालीस अंठावन को रिप्लेस करता हूँ, फिर मैं देखता हूँ कि इसका जो प्रॉब्लम है पहले जैसा है कि ठीक होता है। तो चलिए मैं यहाँ पे इस आईसी को निकाल कर नए वाले आईसी को लगा लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो आईसी है, जो पहले इसमें आईसी लगा हुआ था उसको मैंने निकाल लिया है। और उसके बाद हम चेक करेंगे बिना आईसी का कि हमारा चार नंबर पिन और आठ नंबर पिन पे हमारा सप्लाई आता है कि नहीं आता है। तो मैं यहाँ पे सप्लाई को फिर से एक बार मैं चेक कर लूँगा।
तो यहाँ पे मैंने सप्लाई दे दिया है और एक प्रॉप्स को मैं ग्राउंड पे रखूँगा और दूसरे वाले को मैं इसके चार नंबर पिन देख सकते हैं, चार नंबर पिन पे ग्यारह वोल्ट आ रहा है और यहाँ पे भी ग्यारह वोल्ट आ रहा है। ये दोस्तों रेजिस्टेंस जो लगा हुआ है उस पर हमारा जो है कुछ वोल्ट हमारा कम कर दे रहा है, क्योंकि इसको जो है लगभग ज़्यादा वोल्टेज नहीं चाहिए, उसके वजह से यहाँ पे एक रेजिस्टेंस को यूज किया जाता है। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस यूज करने के बाद दोस्तों यहाँ पे लगभग साढ़े ग्यारह वोल्ट हमारा जो है आठ नंबर पिन और चार नंबर पिन पे आता है। और बाकी यहाँ पे रेजिस्टेंस से पहले दोस्तों हमारा जो है वोल्ट कुछ ज़्यादा बना रहा है, यहाँ पे सोलह वोल्ट यहाँ पे भी बना रहा है और सोलह वोल्ट यहाँ पे भी बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या, यहाँ पे हमारा वोल्ट जो है अब इस जगह पे आ रहा है। तो पुराने वाला जो आईसी था दोस्तों वो हमारा शॉर्ट था, इसके वजह से दोस्तों ये हमारा रेजिस्टेंस भी हिट हो रहा था और ये काम नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे मैं नया आईसी को लगा दूंगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हम देख लेंगे कि आईसी हमारा किस प्रकार से लगेगा। तो यहाँ पे आप इसको ध्यान रखें। तो मैं यहाँ पे इसको सीधा लगा दूंगा। यहाँ पे मैंने आईसी को लगा दिया है और उसके बाद मैं यहाँ पे इसको सोल्ड कर लूँगा यहाँ पे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे दूसरा वाला पैंतालीस अंठावन जो है आईसी को मैंने लगा दिया है। और अब मैं इसको चेक करता हूँ पहले कि जो हमारा सप्लाई है वो पिन पर प्रॉपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो दोस्तों मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है और उसके बाद हम इसमें चेक करेंगे कि ये हमारा पैंतालीस अंठावन जो है काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं एक प्रॉप्स को मैं यहाँ पे ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर लूँगा और एक प्रॉप्स को मैं चार नंबर पिन पे चेक करूँगा। तो लगभग हमारा यहाँ पे दोस्तों दस वोल्ट बना रहा है और यहाँ पे भी हमारा दस वोल्ट बना रहा है। मतलब यहाँ पे अब जो है हमारा सप्लाई प्रॉपर आ रहा है, ठीक है। और मैं यहाँ पे इसको एक बार चेक कर लेता हूँ, जैसे कि चार नंबर पिन और आठ नंबर पिन पे दोस्तों जैसे इक्कीस वोल्ट आ रहा है। तो अब जो है सभी पिन पे इसका आधा आधा वोल्ट आना चाहिए। जैसे यहाँ पे दस वोल्ट आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे भी दस वोल्ट आ रहा है, यहाँ पे भी दस वोल्ट आ रहा है और यहाँ पे भी दस वोल्ट आ रहा है, यहाँ पे भी दस वोल्ट आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब दोस्तों ये हमारा अब जो है काम करने लगा है।
तो चार नंबर पिन और आठ नंबर पिन में जितना वोल्टेज आएगा, जैसे बीस वोल्ट आ रहा है मेरा, तो अगर हम रेड वाले को हटाकर चार नंबर पिन को ग्राउंड लेते हैं और बाकी आठ नंबर पिन को छोड़ के सभी पिन पे अगर हम वोल्टेज चेक करते हैं तो उसका ठीक आधा आना चाहिए, तो वो आपका जो पैंतालीस अंठावन बिल्कुल सही है। ठीक है, तो यहाँ पे अभी जो हमारा है आठ नंबर पिन पे बीस है, बाकी आपने देखा कि सभी पिन पे दस दस वोल्ट आ रहे हैं। तो ये हमारा अब काम करने लगा है। तो चलिए एक बार मैं इसमें ऑडियो देकर चेक करता हूँ कि ये हमारा बेस अब काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ठीक है, तो चलिए फटाफट मैं इसमें सब वूफर और ऑडियो इनपुट का कनेक्शन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं इसको चेक करके देखता हूँ कि ये हमारा कैसा काम कर रहा है। अब मैं इस वॉल्यूम को बढ़ाता हूँ और इसका जो है बेस चेक करता हूँ कि ये हमारा देख सकते हैं यहाँ पे हमारा सब वूफर में ये एम्पलीफायर कर रहा है और मैं यहाँ पे साउंड बढ़ाता हूँ और इसका बेस चेक करता हूँ कि हमारा ये बेस इसका कैसा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा बेस जो है अच्छा से काम कर रहा है और यहाँ पे जो है दोस्तों आप सैटेलाइट के साथ इसका बेस सुनोगे तो काफ़ी अच्छा ये साउंड देगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने Home Theater Board में जो है पैंतालीस अंठावन को रिप्लेस करके बेस प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। दोस्तों ये ज़्यादातर जो है प्रॉब्लम आईसी से ही होता है और यहाँ पे बहुत ही पाँच ही परसेंट ऐसा चांस होते है जिसमें पैंतालीस अंठावन जो है ख़राब होता है। तो यहाँ पे इस आईसी में जो है पैंतालीस अंठावन ही ख़राब था। तो आप इस प्रकार से आप अपने बोर्ड को रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।